तो किसान भाई आप सभी का स्वागत है स्मार्ट फार्मिंग चैनल पर मैं हूँ आपके साथ मिक्रिश्णा और आज जिस खेत में हम आए हैं यहां पर बहुती लाजवाब फसले की जा रही है ज्यादा लाब कैसे उठाया जाएगा यह सारी बात आज यहां पर आपको जानन मेरत जी तो यह तहसीन जी है यह इनका खेत है जहां पर इन्होंने नीम्बू खीरा लगा रखा है और किस तरीके से नॉर्मल खेत में ज्यादा अच्छी पैदावार लें ज्यादा अच्छी कमाई करें इसी के बारे माज हम यहां पर जानेंगे उसर सबसे पहले मैं जाना किस वराइडी का निम्बू है अपका यह निम्बू जो है यह कुंब काट है और 12 माज सी मिंबू है काल जी अच्छी यह वह जो गर्मियों में 12 माजी कांग जी निम्बू जिसको प्राइब बस महिने के लिए रोग है बस दिसम्बर और जन्वरी में थोड़ा सा अच्छा का वागा को जालता है तो जब आपने इसका पैड खरीडा था इकने रुपे मिला कि यह तो बैसे इसके लिट कम रहते हैं कि वह मुद्ग है कि सहाने मालूम निन गहां से करीड़ सकते किसाने पैड़ाइट पर जो जनों से मंगाई हुरा हैं तो बताया है साहरनिकूर से ल अभी तर कोई अवैसे ले चुके है । थोड़े भी तो अभी तो हमने जाद है औहीं है। अभी तो एक आपके सबादी तोड़ने के लिए। तो जैसे एक पेड़ पे क्या इस्तिमेट रहता है कि लगबग कितना फ़ल आता है एक साल ले बस इसका तो जैसे-जैसे पेड़ बढ़ेगा तो इसका फल भी बढ़ता चला जाए लेकिर अभी जैसे हम देख रहे है लगबग सभी पेड़ों पे अच्छा फ़ल आया हो आप जैसे समझो जी एक पेड़ पर कोई लगता है और एक बार लगाने के बाद कितने साल तक निम्भू का बाग चलेगा यह बताया जी कोई 20-25 साल तक आपको हर साल लगातार दग और जैसे कि आप बताया है कि पूरे साल इसमें फल लगा रहना है जी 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 अब इसमें तो अगर कोई किसान आज आपकी बात सुनने के बाद उनको लगे कि हाँ फाइदेगा सोदा है आप किसान को क्या सब्सक्राइब क्या सब्सक्राइब जाना चाहेंगे कि नीमगू का बाग लगाना फाइदेबंद रहता है तो यह कहांगा कि इसमें एक तो रखवाल का चक्र नहीं है जैसो कि हमारे हैं से हो जानवर ऐसे हो जाए जो और फसल पूनुक्सान दें जी तो इसमें काटे होने की वज़े से इसमें कोई नुक्सान पर फाइद नहीं है पस यह है के अर्बी इतनी कोई खास नहीं है बस पानी का थोड़ा तो दियान लगए और वाई वाई था अपना तो प्रेंग लें लेकिन जैसा कि आप चाहिए प्रेंग में हमको फ़ल ज्यादा नहीं लेना चाहिए ज्यादा लेने से जो इसकी प्हराब हो जागा है तो उसका तरीका क्या कि जब शुल में फूल को ही तोड़ देते हैं प्लको तोड़ता आप बस फल तोड़गों या इस प्रिया में बहुत से फल फूल खळम करने की तो फिर जो पेड़ की ग्रोफ सही हो गए और पेड़ सही चलेगा तो उसका अलाब ही रहता है कि शुरुआत में ही पेड़ को पर ज्यादा लोड ना के आगे चलके वह हमें अच्छी प्रादावार देंगा तो टोटल खर्चाप के इस खेट में कितना आया था इनों को लग अच्छा काम कर रख एक जमीन में नीम्बू का बाग लगाया जो भी खर्चा आया लेकिन आने वाले 20 साल तक अब कोई खर्चा एक्स्ट्रा दो होगा ने कमाई होगी उसके अलावा बीच में आप देखेंगे ना बीच में जगा बहुत है इस बीच में इनोंने खीरे लगा रखें सरी आपने कब बहुत है यह दो सितंबर को बहुत है और अभी फलाना शुरू हो चुका है पांच वी तोड़ है तो एक दिन में लगबग कितने लगबग तीन चार कुंटल निकल जाए एक बार में और जैसे कि आप बता रहे है कि नवरात्रों में अच्छा रेट में अच्छा रहा है और अभी 20-25 किलो जा रहा है तो यह अभी फसल कितने दिन बात तक और चलती रही कि यह अभी जो है कम से कम से कम से कम एक महिना और सर खीरा बोने का खर्चा कितना आया था अपका यह तो कोई खर्चा खास लिए अंगाजा हमारी किसान भायू को अधायन तो यह था कोई अब इस खेत में नीमो का बाग तो है जैसा है अब बीच में जो खाली जगाती उसमें इन्होंने बहुत है यहां पर खीरे और जिसके जो एवेज में इनको इक अच्छी खासी रेट में फसलिंकी जारी है वो इनको मिल दिया एक और चीज में जाना चाहूँगा अब जैस आप यहां से आप उजान देंगे जब फसल हट जाएगी तब आप इसमें क्या बहुए इसमें प्याज भूँगा यह जो मैं पभीता लगओंगा अच्छा तो पभीता भी हो जाएगा इसमें और यह निमबो तो ही हो रहा है हुम और तो देखे किसान बाहियो हमें चीखन इस वाला दिमाग लगाना चाहिए अब एक और मैं सर के बारे में आपको बता हूँ कि इस पेलर भी लगा रखा है सर उसके बारे में थोड़ा सा बता है कि किसान भायों को हाँ पर इस पेलर तो यू है अपनी सरसो लिया वे और उसे तेल के देने हैं तो उसमें भी जो आपन प्लस आप अगर अपनी सरसो पेल के बेचेंगे तो तेल का और मोटर वाले मिस्टरी भी है तो मतलब यहां पर जो इनसान आएगा उसको फिर किसी के तेंशन की जरुवत में है तो काफी हो है जी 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 रोटर वेटर कर दे हैं हम सब चीज करते हैं ऐसी कोई बात नहीं है मालिक बुनना पड़ेगा आपको कुछ नहीं तरीके ढूंडने होंगे और कुछ ऐसे लोगों की सोच को फोलो भी करना होगा जैसा कि तैसीन जी कर रहे हैं अपने खेत में बाग लगाया आपने किसी को देखकर लगाया था या आपके मन में खुदी आया था है मेरे मन में और यह समझे थी 3-3-3 महिने में यह तैयार भी हो ले और बो भी देख और खतम भी हो ले तो 3-3 महिने में सारा रिपन सो जाता था जी गितनी कमाल की बात है दोस्तों किसान भाईयो आपस यही कहना चाहता हो। किसान भाहियों काम ऐसा करिए जिसमें आपके हाद में कुछ चीजंग करें इन्होंने घेरा भूया नगद पैसा इनके पास आएका निबू जिस भीन जाएगा नगद पैसा आएगा जाहे अब यह प्यास बोहेंगे या साइडों में ने भू रखी है तो कितनी सारी फसले ल करना शुरू किया था तो इसी लोगों ने आपको आके बोला होगा यार नुकसान हो जाएगा ना ऐसा कुछ नहीं है नुकसान तो हां बोले हैं लोग बाग नुक है मैं आग चोड़के तुम्हें अशा कर रहे हैं इंख में सब कुछ है पर मगा हम थोड़ा अलग हटके चले तीन फसल अगाम चले जा और तीनों में एक लोगों जाओ तो इसमें एक फसल यह तीन महिनने की अगर योग खराब होगी तो दूसरी सुदर जाओगी तो उसका जो है बैलन्स बन जाएगा तो किसान भाईयो आपसे यही कहना चाहते हैं कि आप भी ऐसे काम किया करें ऐसे बाग लगाई ऐसी सोच बनाएं कि हम कुछ थोड़ा देख रिस्क तुरे नहीं पड़ता है अब नॉर्मली इनके आसपास के किसी भी खेत किसान वाले ने कभी कोई बाग नहीं लगा थो थोड़ा सा रिस्क बिलिया थोड़ी से अलग सो अगर सर अब यह बताए हमारे किसान भाई आपकी बाते सुनके बड़ा उनको अच्छा लग रहा होगा वो करना चाहते होंगे तो अगर कोई किसान नीम्गू बोना चाहता है या आपकी तरह खीरे या प्यास कुछ ऐसे चीज़े करना चाहता है अब उनको क्या सला देंग रखते हैं तो उनको न्यारफोस की जरूरी है थोड़ा बहुत और उसके साथ साथ इसे भी बहुत है तो इसमें भी आदमी का हिसाब हो जैसे आपने यह कैसे आप डिशाइब करते हैं कि खीर आपने उस समय पर वोया तो आप आने वाला मोसम या समय का अंदाजा लगा общем बहुत के शाइब हैं अजय हैं तो एक तो सायों का हिसाब हो जैसे सायों का सीजन हो चैनला मोसम या तिवारों का वो तो उसमें अअच्छ ऐंतो समय हो अच्छि देसंबरोरि में तो थोड़ा कम हैं कब हो realise के अचे वह बहुत बहुत आपड़ा है तो आप बताने जो जब ये खाली भी हो जगा जगा बचे कि यहाँ पर आप पपीते बोएंगे पपीते से भी अच्छी कमाई होती है जाओ इसमें प्याज लगाँगा बैठ बनाकर जाज लगाऊगा उसी बैठ पहपिते लगाँगा प्याज खुद घाओगे पपिते रह जाओगा तो पहपितत निम्पमनों चीज जो दो जाओगे लगगगग लगग बगग अधारे सु पेड़ा जाओग ने इसलब पपित आप को थोड़ी से progressive सोच अपनाने चाहिए थोड़ी से नए फंडे अपनाने चाहिए और अपने दिमाग को खुला रखना चाहिए कुछ नए विचार आने के लिए अगर आप चाहते हैं कि आप को यह इसी फसल करें को जानकरी चाहिए तो तैसिंगी से भी आप बात कर सकते आप इन से बात कर सकते हैं आप नीम्बू के बारे में खीरे के बारे में यह पपीता जो भी फसल के बारे में आप जाना चाहें आपकी पूरी दर से सहता जरूर करेंगे तर चलते हमारी किसान भाई से आप कुछ कहना चाहिए परस मैं तो यह हुआँगा भिया सभी इस काम को करें थोड़ा थोड़ा मतलग मिखाली से एक चीज के साथ मना लगके बही और भी करके देखे थोड़ा करे से होगा बिना करे तो देखो कुछ नियोने का रिक्स तो हर चीज में जी बिना रिक्स के तो कुछ भी नहीं है तो लेना पड़ेगा प्राक्टिकल तब तक पता भी नहीं लगता अब दूसरे के करने से वह नहीं होता है तो किसान भाहियो आज की वीडियो में अगर आप पहली बार आये थे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के पास भी शे धन्यवाद जहीं जहीं